अपने बेटे करन देओल की शादी में सनी देओल ने लगवाई महंदी जो की बनी चर्चा का विश है। आए डालते हैं सनी देओल की महंदी पर एक नजर। एक दरफ जहां सनी देओल की प्रोफेशनल लाइफ में गदर टू को लेकर खूब गदर मची है तो वहीं दूसरी तरफ उनकी फामिली लाइफ में काफी हलचल मची है। दरसल सनी देओल की बेटे करन देओल इसी महीने 18 जून को शाधी के बंदन में बढ़ने जा रहे हैं। करन देओल अपनी close friend दुरुशा के साथ शाधी के बंदन में बढने की पूरी तयारी कर चुके है। इससे पहले करण और दुरिशा की प्री बेडिंग फंक्शन की शिरुवात हो चुकी है और ऐसे में अब दूले राजा और परिवार के सदस्यों ने महंदी की रस्म में हिस्सा लिया है और अब सनी दियोल ने भी अपने हाथों में महंदी लगवाई है जो कि खूप चर्चा हो रही है जिसकी सनी दियोल के घर में आपको बता दू कि बेटे की शादी के लिए पूरी तरीके से घर सजधर्च कर तैयार है इनके घर गेस्ट के आने का सिलसला भी शुरु हो चुका है और ऐसे में अब देखा जाए तो 12 जून को करण की रोका सरिमनी रखी गई थी तो प्रसल दूरहे राजा करण दियोल के पापा सनी दियोल ने हातों की महंदी की तस्वीरे काफी यूनीक और काफी वाइरल हो रही है सनी दियोल ने बेटे की शादी के मौके पर बड़े ही खास डिजाइन की महंदी लगवाई है आक्टर के हाथ में सजी यूनीक महंदी की दस्वीरे शोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रही है जहां आपको बता दू कि सणी द्योल ने अपने में चारोध धर्म के साइम्स को अपने हातों पर सजाया है और दिखा रहे हैं यूनिटी तो बेहत ही ύूनीक और बेहत ही चरचा की विशय बन गई है सणी द्योब की में तो 55 जूम को द्योल फामली और आचैरे फामली शग उनकी में द्योल हो बता द दरसल ये खास इसलिए भी है उनके हाथों पर हर धर्म का प्रतीक शिन नजर आ रहा है जिसमें ओम ओमकार के अलावा चांद और तारे भी बने नजर आ रहे हैं उनके हाथों पर सजीये मेंदी हर धर्म के लिए सम्मान जता रही है करन के हाथों पर दृश्रा का नाम लिखा ह इस मेंदी सरिमनी की कई तस्वीरे भी सामने आई हैं और दोनों बहुत जल्द थारा जून को शादी रचाने जा रहे हैं तो आप भी डाले सरी दियोल के इस यूनीक मेंदी पर एक नज़र और अपने रियाक्शन देना बिल्कुन न भूले